तो दोस्त मेरा ना मेरा हुल स्वागत है अपका टेक्निकल वर्गेडिव चैनल पर दोस्तों अगर आपकी कूलर की मोटर नहीं चल रही है तो इसके कैसे चेक करना और कैसे ठीक करना इस वीडियो में बताने वाला हूं इसके लिए आपको व्या करना है इसमें थोड़ा सा ओईल डाल देना इसके साफ्ट में इससे क्या होगा पंखडी स्मूथ हो जाई और मोटर चलने लगीगी अगर इसकी पंखडी इस टाइप से फ्री घूम रही है तो आपको व्या करना सप्लाई को आउन करके पंखडी हो गया है क्यों इससे क्या हो गया है क्या हो इसके बार ही बताऊंगा अगर माल लेते हैं ृस टाइप से पंखड़ी घुमाने के बाद हमारी जेन्य गोगजने degrees ट्रक पंखडी रगावबातासे harmoni एस पहले रही होते हैं, तो लिए को कितने मोटर रहती है, यहां पर देख़ें, इस चेक करने के लिए यहाँ पर एक 2-Core की वायर लेना देखिए आपके पास कोई एक्स्ट्रा कोई वायर पड़ी है तो आप इससे चेक कर सकते हैं देखिए आप इस टू-Core की वायर को मोटर की दोनों वायर से मैंने कनेक्ट कर दिया अब हमें चेक करना यहाँ पर अगर हमारी मोटर चलने लगे तो कभी अगर आपकी मोटर इस टडाइप से चलने लगे तो इसका मतलब कर दो께 चलने लगे जो सब्सक्राइब कर पर अगर तो इसका मतल्म पम्प उ नहीं चलना तो मेंन सपना दो में चलने परबल watershed में में प्रॉलम हो सकती है आपको मेन सप्लाई की वायर को भी चेक करना है अगर पंप चल रहा है तो इसका मतलब क्या है यह स्विच या फिर रेगुलेटर जो भी लगा है वो खराब है आपको इसे चेंज करना पड़ेगा अगर मान लेते हैं इस टाइप से डायरेक्ट चेक करने क बाद हमारी मोटर नहीं चल ली तो आपको क्या करना है इसके बैक कवर उससे खोल लेày ना क्या होता इसके अंदर जो याट्पेशिटर का व्यारे में होती है तब इन आप's का साथ ईसके वायर चेक करना कोई wire heat हो कि निकल तो नहीं गई या फिर wire तूट तो नहीं गई है अगर आपके motor में capacitor खराब है तो आपको यहाँ पर capacitor की दो wire दिखाई दे है जो कि winding के wire से connect हो रखा है आपको दोनों wire को निकाल लेना और जितनी capacitor का capacitor लगा हुआ आपको check कर लेना उतनी तीन winding की wire निकलिए, दो पीला तारा और एक लाल तारा यहाँ पर देखिए में में सप्लाई की wire और कैपिस्टर की wire को अलग करना होता है कनेक्शन हटाने से पहले आपको इसकी फोटो खीच लेनी ताकि आपको बाद में connection करने problem ना है कभी कबार क्या होता है, बाद में connection करते हैं, motor उल्टी भी चलने लग जाती है उल्टे connection हो जाते हैं, तो आपको सबसे पहले एक बाद फोटो खीच लेना, तब ही इसकी wire को अलग करना, तो यहाँ पर देखिए तीनो wire को winding के जो तीन wire आपको दिखाए दे रहे, तीनो wire को मैंने अलग कर दिया है और इसके बाद हम इसकी winding को check करेंगे, winding इसकी जल तो नहीं गई है, या फिर winding short तो नहीं है, तो इसके चेक करने के लिए तीनो wire को हमें अलग-अलग कर देना तो इसे check करने के लेंट है क्या करना होता series touch lamp मनाना होता series touch lamp अब असानी से बना सकते हैं इसके लिए हमें क्या करना होता एक sov outline का bulb चाहँ होता holder चाह 맞ा ऌ Give us a wire चाहँ होता है और this देखिया guitar bulb और holder ले रखा है है यापण देखियो fire इसमें connect हो國家 दो तार इसमें connect करने होते हैं देखिए आपर जैसे हम बल्ब का connection करते हैं और इसे check करने के लिए एक बार हम एक extensive board लेते हैं अगर आपके पास extensive board नहीं है तो आप किसी socket के पास में इसे लाके check कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए मैं पहले बल्ब को check कर लें देखिए आपर यह हमारा बल्ब है वह जल रहा है अब हमें इसका series test lamp मनाना है तो series test lamp मनाने के लिए हमें एक तार का टुकड़ा और चाहिए होता है तो यहाँ पर देखिए एक wire का मैं पीस ले लिए अब हमें क्या करने है आपर जो bulb holder के दो तार आपको दिखाई दे रहें दोनों में से कि इसी भी एक तार को हमें क्या करना socket में लगा देना extension mode या फिर आपको आपके घर में switchboard है महाँ पर आप लगा की चेक कर सकते हैं देखिए एक wire को मैंने bulb holder के एक wire को मैंने socket में लगा दिया और यह दूसरा wire है हमें इस type से पकड़ लेना है और इस wire को में socket के दूसरा terminal में ल लगा है हमारे बल्ब जलरा इसका मतलब बाइनिंग ठीक है बल्ब जलना चाहिए इसकी साथ पीले और लाल तार से लगा है मैंने यहाप भी बल्ब जल रहा है इसका मतलब यह दोनों winding भी ठीक है इसकी साथ हमें चेक करना है हमारी motor short तो नहीं है तो यहापर देखिए किसी भी winding के एक वायर पर लगाना और motor की body उसे टुछ करना तो देखे, जैसे मैं टुछ कि यहाँ यहाँ पर Bulb नहीं जल रहा, इसका मतला हमारी motor सौट नहीं है यहाँ पर वायर बल्ब नहीं जलना चाहिए अकर बल्ब जल रहा है तो इसका मतला हमारी motor क्सी है यहां पर दूसरी गायर और तो यहां पर दूसरी बा या पर वाटराइर तम आ जह करते हैं सथे लालवाली मोटर की बाटीस çek आल और बाटीस की ऐं सब्लब करते हैं हमारी मोद्निंग की बाटईutral giving मोटर नुंक से दो sah आधिGroup होता हमारी motor sort है motor problem और इसी के साथ जैसे कि हमने winding की wire को चेक किया था अगर किसी winding की wire पर हमाय बर्ब नहीं जल रहा है इसका मतल है winding जल गई है तो आपको इसकी दुबारा winding करवानी बड़ी है तो दोस्तों इस आपने cooler की motor को चेक कर सकते हैं अगर चेक करने problem आ रही तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपकी motor में तीनो वायर पर बर्ब जल रहा है और motor sword भी नहीं है तो इस case में यह हो सकता है जो इसके अंधर capacitor लगा है वो capacitor खराब होगे जिसके इससे motor start नहीं हो रही तो इस case में आपको क्या करना capacitor को change कर देना इससे क्या हो जो motor चलने लगीगी तो दोस्तों इस टाइप से आपने motor को चेक कर सकते है अगर आपको फिर भी इससे ठीक करने problem आ रही तो आप comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद पूले में